साथियों, आप लोग समाचार पत्रों में अक्सर कुछ नाम पढ़ते रहते हैं, जैसे महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल। वैसे तो आप लोग इन नामों से भली भांति परिचित हैं और इनके विषय में जानते हैं, लेकिन अक्सर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जब सरकार का पक्ष रखने के लिए कोई भी व्यक्ति सामने होता है तो इन नामों का प्रयोग अक्सर होता है। तो आइए हम इन्हीं नामों के विषय में हम लोग फिर से समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे। साथियों, पहला पद होता है जिसे महाधिवक्ता कहते हैं और इसे एडवोकेट जनरल भी कहते हैं। महाधिवक्ता राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है। वह सभी कानूनी मामलों में राज्य सरकार की सहायता के लिए जिम्मेदार होता है। वह राज्य सरकार के हितों का बचाव और रक्षा करता है। राज्यपाल राज्य के महाधिवक्ता यानी एडवोकेट जनरल को नियुक्त करता है। जो व्यक्ति महाधिवक्ता नियुक्त किया जाता है उसमें उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता होनी चाहिए। महाधिवक्ता राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत तक काम करता है, अर्थात जब तक राज्यपाल चाहता है। राज्यपाल उसे कभी भी उसके पद से हटा सकता है। महाधिवक्ता राज्य प्रमुख को विधि संबंधी सलाह देने का कार्य करता है। वह राज्य के दोनों सदनों यानी विधानसभा और विधान परिषद इसकी कार्यवाही में तथा इसी सदन में बोलने की, अपने पक्ष रखने की, बात रखने की शक्ति रखता है, लेकिन वो मतदान नहीं कर सकता क्योंकि उसका चुनाव नहीं होता। उसे विधानमंडल के सदस्यों को मिलने वाले सभी वेतन भत्ते एवं विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए भारत में सभी राज्यों में महाधिवक्ता होते हैं। राज्य में जो भी स्थिति महाधिवक्ता की है वही स्थिति केंद्र सरकार में यानी केंद्र में महान्यायवादी जिसे अटॉर्नी जनरल कहते हैं उसकी होती है। राज्य के महाधिवक्ता का कार्यालय भारत के अटॉर्नी जनरल के कार्यालय के समान ही होता है, अर्थात अटॉर्नी जनरल केंद्र में जो कार्य करता है वही एडवोकेट जनरल राज्य में करता है। अकटूबर 2018 में एडवोकेट जनरल राघवेंद्र सिंह ने यह पद हमारे उत्तर प्रदेश में ग्रहण किया था।
साथियों, दूसरा पद आता है अटॉर्नी जनरल, जिसे महान्यायवादी भी कहते हैं। साथियों, ये केंद्र सरकार का सबसे बड़ा विधि अधिकारी अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी होता है, इसे महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल कहते हैं। अटॉर्नी जनरल केंद्र सरकार का मुख्य विधि अधिकारी होता है, जो केंद्र सरकार को कानूनी मामलों की राय देता है। अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है। राष्ट्रपति ऐसे कानूनविद को अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी चुनते हैं जो उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट के जज बनने की काबिलियत रखता हो। अटॉर्नी जनरल दोनों सदनों यानी संसद के लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है, लेकिन वोट देने का अधिकार उसके पास नहीं होता क्योंकि वो चुना हुआ प्रतिनिधि नहीं होता है। अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति में केंद्र सरकार की सलाह अवश्य ली जाती है जब राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है। साथियों, एक पद केंद्र में होता है सॉलिसिटर जनरल। सॉलिसिटर जनरल प्रधान पब्लिक प्रोसिक्यूटर होता है। सॉलिसिटर जनरल केंद्र सरकार का दूसरा सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है, यानी अटॉर्नी जनरल के बाद। वह विभिन्न मामलों में अदालत में केंद्र सरकार का पक्ष रखता है। साधारण भाषा में कहें तो सॉलिसिटर जनरल कानूनी नुमाइंदा होता है जो अदालत और कानूनी मामलों में सरकार की तरफ से पेश होता है और सरकार का पक्ष रखता है। राष्ट्रपति जब तक चाहे सॉलिसिटर जनरल को अपने पद पर रख सकते हैं। यह अधिकार पूर्ण रूप से महामहिम के पास ही होता है। अटॉर्नी जनरल के लिए सॉलिसिटर जनरल सहायक की भूमिका निभाते हैं। विधि से जुड़े कागज या कोई कार्रवाई में सॉलिसिटर जनरल अटॉर्नी जनरल की पूरी मदद करते हैं। इसके अलावा सॉलिसिटर जनरल किसी भी अदालत में सरकार की तरफ से पेश हो सकते हैं और सरकार का पक्ष रख सकते हैं। देश के पहले अटॉर्नी जनरल एमसी सीतलवाड़ थे, जबकि देश के पहले सॉलिसिटर जनरल सी के दफ्तरी थे। तो साथियों, यह हुआ एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल से संबंधित बातें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।